तो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब आई होप आप सभी लोग अच्छे होगे अभी है हम अस्सलाम कैटल फार्म का नए फार्म में मतलब जो कि गौल बाड़ी में अभी नया शिफ्ट हो चुका है और पूरा पूरा फार्म माशायला बन चुका है और जानवर आनाप शुरू हो है ठीक है यहाँ पर टोटल चार से पांच बैल है और गाय का भी माशायला जबरदस्त कॉलिटी है ठीक है तो वीडियो में बने रही है आज आप लोगो को यहाँ का पूरा का पूरा बैल का लॉट दिखाएंगे निकाल करके और गाय का भी कलेक्शन को एक ओवराल व्यू जो है नए फार्म में तो लाइक जरूर कर देना इस वीडियो का और शेयर कर देना फ्रेंड्स के साथ क्यूंकि उन लोगो को भी बताओ कि अससलाम जो है अभी आचुका है ग्वाल बारी में ठीक है इसका भी लोकेशन दिखा देते हैं फिर जानवर देखाना शुरू करे है आप लोग को इस बार इसके बार गेट दिखा देते हैं यहां पर अससलाम कैटल फार्म नंबर आप लोग देख लीजिए यह है फोन नंबर एक यह अवलेबल है और एक यह भी है ठीक है आप लोग को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दोनों नंबर मिल जाएगा आराम से देख लीजिए आप लोग आगे में हैं फाहाट डेरी फार्म यह जो मोड है जो टर्निंग है यही वाला टर्निंग के जमजम जानते हैं उसके जश्ट सामने में यह वाला मोड में अस्सालाम केटल फार्म है ठीक है आईए अंदर चलते हैं कलेक्शन दिखाना शुरू करते हैं तो फ्रेंड्स अस्सालाम केटल फार्म का सबसे पहला नंबर माशाला भी बैल निकल चुका है माशाला जबरदस्त बनाओ में आप लोग देखिए क्वालिटी अस्सालाम केटल फार्म का जो चारो बुल है माशाला जो आज आपको डिस्प्ले करके दिखाएंगे वो वन दर टॉप है माशाला सब कुछ बना हुआ उसमें आपको दिखा रहे हैं एक्चुली दोस्तों जब इतना हाइट का जानवर रहता है तो उसको बनने में वक्त लगता है ठीक है लेकिन ये जानवर देखिए कितना जबरदस्त माशाला बना है ये देखो वह तो जबरदस्त क्वालिटी का आप लोगों को बैल दिखाया जा रहा और सीजन अब आच चुका है तो आप लोगों को जो भी बैल चाहिए चारों जो आज डिस्पले होगा वो कुछ भी चाहिए आप लोग आईए अस्सलाम गैटल फार्म एक बार लोकेशन भी में आप लोगो दिखा और एक चीज़ हमको इसका बहुत अच्छा लगा बहुत ही पसंदिदा लगा जो कि है इसका पीछे का बनावट पूरा गोल हो रहा है फ्रेंट्स ठीक है और बैल में एक गोलाई पकरना बहुत बड़ी बात होती है समझ लो माशा अल्ला ठीक है तो यह है हम लोग का अस्स अब इसका आप लोग को चला करके दिखाते हैं क्योंकि जानवर को चला करके भी दिखाना बहुत जरूरी है उससे पता चलता है कि जानवर में कोई दिखकत है या नहीं पाव में दद्ध है यह जानवर में कुछ भी नहीं है माशा अल्ला पूरा फिट है Alhamdulillilah और माशा भरपूर बनाओ में फर्ष्ट नंबर बुल यह आप लोग बैल देख लिए हैं फ्रेंट्स ठीक है जो कि पूरा का पूरा माशाळलाब बना हुआ है तो अब ले करके आते हैं फ्रेंट्स आप सब के सामने दुसरा नंबर बैल ठीक है तो फ्रेंट्स अभी सिकेन नंबर माशाळला माशाळला आप लोग इसको विटनस कीजिए फ्रेंट्स मतलब एक जो अंधरा का पूरा गोल वह बहुत ज़रूरी होता है फ्रेंट्स ठीक है माशाळला माशाळला अस्सलाम माशाळला जबरदस्ट बनाओ में बैल को प्रोवाइट कियें आप सबके लिए बह इदा से हाँ माशालला बहुत जबर्दस्ट बहुत जबर्दस्ट एंड ब्यूटी अब सर रूचा कीजिए एक बार माशालला जबर्दस्ट क्वालिटी है फ्रेंड्स ओके आप लोग क्वालिटी देखिए सिर्फ अब इसको यहां बांधिये इस कुंडी में तो अभी आप लेवल का हाइट तो बेसिकलि हम लोग यह चीज देखते हैं कि आंधरा में फ्रेंड्स ठीक है बैल बनना पूरा का पूरा गोल बहुत जरूरी है करी मज़ा आता है है ना हो हो ठीक है लग रहा है कोई हाँ भाई हाइट बैल खाड़ा है पूरा का पूरा बना हुआ माशा हो गया दोस्तों शिकेंड नंबर अब लेग घुमाईए भाई थोड़ा अब इसको घुमाईए एक राउंड घुमाईए एंड देन इसको जो है ले जाएए आप लोग इसको बिटनेस कीजिए बैल को देखिए वह पूरा का पूरा माशाला बना हुआ है पूरा परसेंट पूराका मा्शाला बना हुआ है थीक है ना तो आप लोग को अससालाम का जो की एक बैल का समझी सकते हो बहुत जबरदस्ट पूरी युज चार्य को अभी पेश किया जा रहा है वह उच्छ रहा है बैल इतना फीट है माशालला ठीक है और मतलब पूरा का पूरा माशालला कह सकतो पूरा का पूरा बना हुआ, 110% friends, पूरा एक अलग सा गोलाई आ रहा है पीछे में, जो कि बैल में आ रहा है, ठीक है ना, बैल में actually होता क्या है, कि लंबाई में आयाता है पीछे का फ्रेम, लेकिन इसमें पूरा का पूरा गोल है तो देखो, पहला नमबर ये वला था, और सिकेंड नमबर अभी यहाँ पर आ चुका है, लेके आते हैं अब सब के सामने अब थर्ड नमबर, चलो, अब आ रहा है, माशालला, माशालला, थर्ड नमबर friends, जबरदस्थ बैल, जो कि यह है आंधरा का, और इसका एक चीज़ आप लोग गौर किज़ेगा, जो कि यह इसका height, जो कि one of the top है, सब आंधरा का bell में जो कि अभी तक निकला है, लिटरली बता रहा हो, बनाओ में सिर्फ ध्यान देना, और ये थोड़ा बदमाश है, तो कुछ ना कुछ कर सकता ही है, इसलिए समहल के मुझे भी रहना होगा, और भाई आप भी रही है, तो ये जानवर जो आप लोग अभी हम दिखा रहे है, ये next level huge है, ठीक है, माशा अल्ला, end beauty, वा, quality देखिए फ्रेंड्स, आप लोग सिर्फ ठीक है, एक पुरा का पुरा आंधरा में जो पुरा गोल बनावाता है, ठीक है, वो इसमें आप लोग तो ये हम लोगों का फ्रेंड्स है, ठीक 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 है, तो वन बाई वन जो है, शोकेस हो रहा है, आप सब के सामने, तो फ्रेंड्स, अभी आ रहा है, आप सबके सामने फोर्थ नंबर माशालला गीर ठीक है तो ये फ्रेंड्स हम लोग का ये माशालला फोर्थ नंबर है जबरदस्त बनाओ में और ये वन अफ दा बेश्ट बैल है जितने भी आप लोग बैल देखें है सबसे ज़्यादा माशालला खुबसूरत बैल है क्योंकि ज़ालर में बनाओ में और हर अतिबार से माशालला जबरदस्त पॉलिटी है आप लोग इसे लेके आते हैं आप लोग इसका सिर्फ बनाओ में ध्यान दीजेगा ज़ालर का बनावत है फ्रेम है उसका ओवरल वह बहुत जबरदस्त है अब इसको यहाँ पर लेके आते डिस्प्ले करते हैं आप लोग के लिए यह अभी फोर्थ है वन टू और थ्री य मशालेल है असरे असरे लेके लिए अगे रखे हो ला ister है कि यह फोर्थ नंबर हें अ ठीक है तो यह हम लोग का फॉर्थ नंबर है फ्रेंट्स बहुत हूज माशा अला यह फ्रेम से आप लोग देखिए ठीक है और ओवराल बॉडी भी देखिएगा जालर की बनावट माशा अला जबर्दस्त कॉलिटी ठीक है घुमाईए घुमाईए वह से माशा अला बहुत सा अंधरा आम लोग को जो है नहीं चाहिए तो लेकिन इस लेवल का चीज है बनावट है पूरा पूरा गोल देखो पूरा गोल आप लोग को मीलेगा ठीक है ना माशा अला वहां से घुमाईए ऐसी तो फेस आप लोग को एक बर देखाते हैं माशा अला इसका बहुत माशा अला बहुत जबर्दस बहुत जबर्दस एंड ब्यूटी तो चलो यह हम लोग को हो गया माशा अला जबर्दस क्वालीटी वाला फूर्थ नंबर बैल अस्सलाम के डिल फार्म का तो पहला नंबर में जो था यह आप लोग को हम दिखाए थे लोग देख लिज्ये यह एक नंबर था ठीक है फिर सिकेंड नंबर में यह था देख लो चारो का चारो आप लोग को दिखा चुके है और अगर हम यहाँ पर एक गीर भी है गिर बहुत जबरदस्थ है और potential काफी अच्छ है इसके पास और बनने का अगले साल के लिए ठीक है तेखिए गिर है देख लो तेखिए गिर है तो इस वीडियो में आप लोगो टोटल हम 5 जानवर इसको मिला करके ठीक है गिर देखो माशाला तो असलाम कैटल फार्म का फ्र बहुत जबरदस्थ माशाला पूरा का पूरा बनाव में ठीक है और यह सिकेन नंबर है जो कि आप लोगो दिखा रहे है इसको यह वाला जो पोडशा ने ना फ्रेंड्स थोड़ा अलग है जो कि बाहर फेका हो मतलब समझ सकते हो बहुत कम ऐसा जानवर होता है जिसमें इस लेवल का बनावाट आता है पीछे से आप लोग माशाला कॉलिटी देखिए जबरदस्थ पीछे से बनावाट हुआ ठीक है न तो यह हम लोग का हो गया सिकेन नंबर जो कि आप लोगो दिखा रहे है सलाम का ठीक है और यह वाला फर्ष्ट नंबर जबरदस्थ माशा तो यह आप लोग कम थोड़ा से दिखा दिए बहुत जबरदस्थ पॉलिटी अला दूसरा नंबर यह बाच्छी है और इतना बनाव में तो यह यूनिक पीस है सलाम में आईए आप लोग जल्दी से जल्दी ले लिए क्योंकि हो सकता यह बहुत जल्दी निकल जाए क्यों पूरा बना हुआ ठीक है ना अधिक है ना आप लोग आये बात कीजिए क्योंकि अभी मैं उन सब को नहीं देखा रहा हूं ठीक है और पीछे जो पुरा पूरा बैल का लॉट था ना उसे मैं निकाल के दिखा दिया हूं ताकि आप लोग को कोई शको शुबा ना रहे जान की मामले में ठीक है कोई भी आप लोग को शको शुबा ना रहे इस दिल में निकाल कि उन सबों को दिखा दिया हूँ आप लोग के लिए ठीक है तो इसलिए इस व्लॉग को यहीं पर एंड करते हैं और आई होप आप लोग को असलाम केटल फार्म का 2023 कलेक्शन का जो व्लॉग है पांच बैल और दो से तीन गाय जो दिखाए है वह अच्छा लगा होगा वीडियो को लाइक जरूर करते जाना अभी है हम हम असलाम का जो एक नया फार्म बना है जो ग्वालबाडी में है पहले क्योंकि जानवर के एक यह लाइन है लेकिन जब जानवर की पीछे से हम चलेंगे तो इतना पैसेज निकला हुआ है ताकि हम लोगों को डन नहीं लगेगा कि हाँ भाय हम चलने के जानवर लात मारते तो बहुत अच्छे स्पेस दिया हुआ है बीश में देख सकते हो और द ओवरल व्यू मिलने ठीक है तो यहाँ पर इस वीडियो को एंड करते हैं वीडियो को लाइक जरूर कर देना लोकेशन भी आप लोगों को दिखा दिये हैं बैल भी दिखा दिये हैं मिलते हैं बहुत जल्द नए वीडियो में नए व्लोग के साथ तब तक के लिए इस झाल